हाय, मेरा नाम अनमोल दास है और मैं Teji Mandi में हेड ऑफ रिसर्च हूँ। मैं यहाँ आज आपसे मार्केट अपडेट शेयर करने आया हूँ। 5 हफ्तों की सीरीज़ वाले दिसंबर की शुरुआत इस साल पॉजिटिव रही है। निफ्टी में 82% रोल ओवर और 77% की FII long position के साथ सीरीज़ की शुरुआत हुई है, जो कि जनवरी 2021 के बाद सबसे बेहतर रहा है। यह इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जब भी FII 70% से ज़्यादा के लॉन्ग पोजीशन से सीरीज़ की शुरुआत करते हैं तो निफ्टी हमेशा पॉजिटिव टेरिटरी पर एंड होती है। ग्लोबल क्यूज भी पॉजिटिव दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि यूएस बॉन्ड यील्ड्स 4.34% के हाई लेवल से घटकर 3.63% पर आ गया है। साथ में ब्रेंट क्रूड भी $85 पर बैरल पर ट्रेड हो रहा है, जो कि इक्विटी मार्केट के लिए अच्छे संकेत हैं। US Fed chairman Jerome Powell ने अपनी मिड वीक स्पीच में आने वाले समय में छोटे रेट हाइक के महत्व की ओर इशारा किया है। 13 और 14 दिसंबर को होने वाली यूएस फेड मीट में 75 बेसिस पॉइंट रेट हाइक के मुकाबले इस बार 50 बेसिस पॉइंट्स के रेट हाइक की उम्मीद की जा रही है। हफ्ते के बीच में चीन से भी एक पॉजिटिव खबर सामने आई है। चीनी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने यह कंफर्म किया है कि चीन में कोविड लॉकडाउन के नियमों में ढील दी जाएगी, जिससे व्यापार और लोगों की आवाजाही के फिर से बहाल होने की उम्मीद लगी है।
बीते हफ्ते बाजार का प्रदर्शन कैसा रहा?
गुरुवार की एक्सपायरी तक बेंचमार्क इंडेक्स पॉजिटिव टेरिटरी में ट्रेड कर रहे थे। सेंसेक्स और निफ्टी में 1.8% का उछाल देखा गया, जबकि मिड कैप इंडेक्स 2.8% ऊपर था। कैसा रहेगा आने वाले हफ्ते में बाजार? आने वाले हफ्ते में शुक्रवार को जारी होने वाली US jobs data global market के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। अभी से अगले 2 सप्ताह के बीच जब फेड की बैठक होगी, हमें फेड की फ्यूचर पॉलिसी के रुझानों के बारे में सुनने को मिलेगा, जो इन्वेस्टर्स को बिजी रखेगा और आगे के मार्केट को डायरेक्शन देगा। डोमेस्टिक्स markets की बात करें तो 5 से 7 दिसंबर के बीच आरबीआई की पॉलिसी मीटिंग होनी है। इस बार उम्मीद है कि महंगाई और जीडीपी ग्रोथ रेट डेटा को देखते हुए रेट हाइक में नरमी देखने को मिल सकती है और आरबीआई शायद 35 बेसिस पॉइंट्स की रेट हाइक करेगा। इसके अलावा 8 दिसंबर को गुजरात और हिमाचल प्रदेश के असेंबली इलेक्शंस के रिजल्ट आने वाले हैं, जो बाजार के साथ साथ रूलिंग बीजेपी गवर्नमेंट के लिए भी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि ये 2024 के जनरल इलेक्शंस के लिए दिशा तय करेंगे। कच्चा तेल और एफआईआई निवेश। ब्रेंट क्रूड उछलकर $87 पर ट्रेड कर रहा है। दूसरी तरफ एफआईआई ने भी खरीदारी चालू रखी है। Sectors in focus: media, realty, metals, IT, auto, FMCG और ऑयल एंड गैस सेक्टर इस सप्ताह भी फोकस में रहे। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।